chacha chaudhary aur khoi hui biwi। एक दिन chacha chaudhary और साबू कहीं जा रहे थे। अरे साबू, पीछे कैसे रह गया, जरा कदम बढ़ा। रास्ते में, अरे क्यों मियां, आप क्यों ज़ारो-ज़ार रो रहे हैं?
बाजार की भीड़ में मेरी बीवी कहीं खो गई है।
अरे तुम्हारी बीवी कोई बच्चा थोड़े ही है मियाँ, घर जाओ, वह अपने आप वहां पहुंच जाएगी।
यही तो रोना है। मैं परदेसी हूँ, मेरी बीवी शहर के रास्ते नहीं जानती।
आप यहीं तशरीफ रखिए, आपकी बीवी को ढूंढ कर लाते हैं। chacha chaudhary साबू को लेकर चल देते हैं। रास्ते में, क्यों अब्दुल्ला, तुमने रास्ते में कोई औरत देखी?
चाचा जान, उधर मैदान में कुछ औरतें इकट्ठी हुई हैं।
मैदान में बुर्का पहने बहुत सारी औरतें खड़ी होती हैं।
हाँ चाचा जी, यहाँ कुछ औरतें हैं।
अरे बाप रे, अगर उस परदेसी की बीवी इनमें हुई तो मैं उसे पहचानूंगा कैसे?
चाचा जी, आप उसका नाम लेकर पुकारिए, वह फौरन हटकर एक तरफ खड़ी हो जाएगी।
अरे यही तो मुसीबत है साबू, मैं उसका नाम पूछना भूल गया। साबू, अब तो एक ही तरीका है, फार्मूला नंबर 99।
ठीक है।
कुछ देर बाद सारी औरतें मैदान से भाग खड़ी होती हैं। केवल एक ही औरत मैदान में बाकी रह जाती है। बस साबू, यही है उसकी खोई हुई बीवी। आइए, आपका शौहर आपको ढूंढ रहा है।
हाँ, यही है मेरी बीवी जमीला।
chacha chaudhary और साबू वहां से चल देते हैं।
चाचा जी, आपको कैसे पता चला कि वह अकेली रह गई महिला ही उसकी खोई हुई बीवी है?
साबू, जब किसी के सामने कोई खतरा आता है तो वह सुरक्षा के लिए घर भागता है। उस बेचारी का यहां कोई घर था ही नहीं, इसलिए वो अकेली रह गई। chacha chaudhary का दिमाग कंप्यूटर से भी तेज चलता है। chacha chaudhary aur dhamaka Singh का प्लान। एक दिन धमाका सिंह डाकू गोबर सिंह के पास आया। सरदार गोबर सिंह, एक खुशखबरी लाया हूं। क्या धमाका सिंह? मैंने अभी अभी chacha chaudhary को समुद्र के किनारे बैठे देखा है। पर धमाका सिंह, समस्या ये है कि उसे मारा कैसे जाए? इस तलवार से।
chacha chaudhary वहां बेखबर बैठा समुद्र की लहरों का नजारा ले रहा है। तुम जाओ और पीछे से तलवार का एक ऐसा हाथ मारो कि सिर धड़ से अलग हो जाए।
दोनों चल देते हैं।
सरदार आओ मेरे साथ, आज हमारी कामयाबी का दिन है।
समुद्र के किनारे पहुंचकर,
वो देखो chacha chaudhary बैठा है, तुम पीछे से जाओ और एक ही वार से उसका काम तमाम कर दो।
वाह धमाका, तो सचमुच लाजवाब आदमी है। डाकू गोबर सिंह हाथ में तलवार लिए chacha chaudhary के पीछे पहुंचता है और वार करने के लिए हवा में तलवार को उठाता है। तभी उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाती है।
ठंडी रेत में काफी देर आराम कर लिया, अब उठना चाहिए।
डाकू गोबर सिंह लुढ़कता हुआ जमीन पर गिर जाता है और धमाका सिंह के साथ वहां से भाग खड़ा होता है। भागो! chacha chaudhary और साबू।
हा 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 हा।
<laughs>